मैं बात करूँगी ऑटोमेटिक गियर सिस्टम के बारे में। ऑटोमेटिक गियर कार्स बिल्कुल आसान है ऑटोमेटिक गियर वाली कार चलाना। बस इन बातों का रखना होगा ध्यान जब कभी आपका ऑटोमेटिक कार से पाला पड़ेगा। तब आपको इसमें गियर लीवर के पास अंग्रेजी में P R N D S अक्षर लिखे हुए मिलेंगे, न कि मैनुअल कार की तरह one two three four five six. Automatic gear car driving tips. Automatic gear cars driving tips. अब धीरे धीरे ऑटोमेटिक गाड़ियों का चलन बढ़ता ही जा रहा है। आज नहीं तो कल ऑटोमेटिक कार से आपका भी पाला पड़ सकता है, जरूरी नहीं कि अपनी ही हो। कभी किसी इमरजेंसी वाली स्थिति में भी किसी की ऑटोमेटिक कार ड्राइव करनी पड़ी तो आपको ड्राइविंग आने के बाद भी ड्राइव करने के लिए सोचना पड़ेगा। इसलिए हम आपको इस खबर के जरिए ऑटोमेटिक कार को ऑपरेट करने के बारे में बताने जा रहे हैं, ताकि आपको अचानक कभी ऑटोमेटिक कार चलानी पड़ जाए तो ज़्यादा मुश्किल न हो। पी आर एन डी और S P R N D S. जब कभी आपका ऑटोमेटिक कार से पाला पड़ेगा तब आपको इसमें गियर लीवर के पास अंग्रेजी में P R N D S अक्षर लिखे हुए मिलेंगे, न कि मैनुअल कार की तरह one two three four five six. इसलिए पहली बार इन अक्षरों को देखकर आपको थोड़ा सा असहज महसूस हो सकता है, लेकिन एक बार इनका मतलब समझने के बाद आपको आसान लगने लगेगा। पी आर एन डी और एस का मतलब ऑटोमेटिक गियर के पास लिखे इन सभी अक्षरों का अपना अपना मतलब होता है और उसी के हिसाब से आपको कार चलानी होती है। जैसे पी पार्किंग के लिए, आर रिवर्स के लिए, डी ड्राइव के लिए, एस स्पोर्ट्स के लिए। एस मोड सभी कारों में न होकर कुछ लिमिटेड कारों में ही दिया जाता है। ऐसे करें ऑटोमेटिक कार ड्राइव। जब भी आप ऑटोमेटिक कार चलाएं तो बस P R N D S modes को याद रखें। यानी जब आपको कार पार्क करनी है तब आपको गियर लीवर पी के सामने ले जाना होगा।